3 silos of group, एक group के, जिसका order 15 है, कितने होंगे, यह हमें पता करना है, इसको हम निकाल सकते हैं, n3 equals to 1 plus 3 k के help से, जो कि divide करेगा group के order, यानि कि 15, 3 cross 5 को, अब यहाँ पर simple सी बात है, 1 plus 3 k, क्योंकि यहाँ पर 3 का multiple है, तो वो 3 को तो divide करना ही सकता, तो 1 plus 3 k को divide करना होगा 5 को, और यहाँ से हमें पता चल जाता है कि k का value क्या आएगा 0, क्योंकि only 1 ही एक ऐसा number है, जो 5 को divide कर सकता है, यानि कि 1 plus 3 k, जब आपका k का value क्या है, 0 है, equals to 1 होगा, option D correct है, अब क्योंकि एक ही 3 silos subgroup exist कर रहा है, तो वो unique है, यानि कि normal भी होगा,